तो ही गाइज आई होब करते हैं आप बहुत ही अच्छे होंगे मैं हूँ अपनी इशोर आपका स्वागत करता हूं अपने यूटिव चैनल में तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आरेमसी का पेपर है यानि आरेमसी का जो एंटरेंस एक्जाम था वह पॉ पॉइंट हो चुका है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि वह कब से कब तर पॉइंट हुआ है और क्यूं हुआ है तो जुड़े हमारी वीडियो के साथ और स्टार्ट से एंटर देखिए तभी आपको पता चलेगा कि आरेमसी का पॉस्ट पॉइंट क्या है तो गाइस उसस पहले अगर हमारी यूट्यव चनल पर पहले बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी और भी अपडेट्स के लिए आपको इन नोटिवेशन मिल जाए तो गाइस चलो चलते हैं और मैं आपको उससे पहले बता दूं की जो आजी हमसी करें ताकि इसके आपडेट्स आपको मिले और बस आपको नहीं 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 वो दे मिलिटरी स्कूल सैनिक स्कूल इस सबके अपडेट्स आपको मैं चैनल पर देखने को मिल जाएंगे तो चलो चलते हैं और आपको मैं बतायता हूं की डीटेल्स तो आप हम आ चुके हैं औ फ़स्ट में कुछ नहीं है दोस्तों यहां पर यह ओफिसर्स के लिए फ़स्ट लाइन फ़स्ट जो है वो है अब हमाई लिए लाइन वह सेकेंड गई सेकेंड तो चलिए हम यहां देख लेते हैं सब्मिशन ऑफ एप्लिकेशन फॉर्म जून 2021 एक्जाम यानि की जो एप्लि 2021 थी बट अब देखते हैं वह कब पॉस्ट मॉइंट हुई है तो चलो आगे पढ़ते हैं दे लाइज डेट ओफ सब्मिशन ऑफ एप्लिकेशन फॉर्म इंटी एली वाज फिफ्टीन एप्रील 2021 दे लाइज डेट ओफ सब्मिशन यानि इसका मतलब कि अप्लिकेशन का जो लाइज डेट था वो था फिफ्टीन एप्रील 2021 बट अब आगे देखते हैं तो आगे क्या लिका है दा सेम वाज एक्स्टेंड अप टू थर्टी एप्रील 2021 अब जो एप्लिकेशन फॉर्म संबिट कने का जो ताइम था वह आगे बढ़ा दिया गया 30 एप्रील 2021 से आगे परहा दिया गया तुछ गाइस हम आगे बढ़ते हैं बाट ड्यू टू प्रवेलिंग कोवीद 19 केसे एंड कंसाइडरिंग दा लॉकडाउन सिच्वेशन इन सेम स्टेट दा लास्ट डेट फॉर सब्मिशन डेट और अफ एप्लिकेशन यानि से कहने का मतलब दोस्तों यह सब्सक्राइब ऑविब दोस्तों गए है कि जो कोवीद 19 के केसिस थे और लॉकडाउन के वजह से इसके कारण जो है यह यह जो पॉवाइंट और यह जोफ़र हो गए और यह चलाब संतना इते कोर पोश्त पॉइंट होई है यह आज़त्वाग W城ुपोइन लगने के वज़ से पॉस्ट पॉइंट हो रहा है और अब 21 में 2021 तक जो है एप्लिकेशन फॉर्म की डेट दी हुई है तो जल्दी देर किस बात के फिलप कीजिए और जल्दी से अपना फॉर्म भरिये तो अब हम आगे बढ़ते हैं आगे है स्टेट और ओर टरिटरी स्टेट यू आड यू टेक्वेस्ट टू एशेप्ट आप्लिकेशन फॉर्म रीसीब टिल 21 में 2021 यानि कि यहाँ लिखा गया है कि आपसे विंती है आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एप्लिकेशन फॉर्म को एसेप्ट करें और जो आपको 21 में 2021 को रिसीव होगा गाइस अब हम आगे बढ़ते हैं और रिक्वेस्टेट टू फॉर्वर्ड डीटेल ओफ कंड़क्टिंग ऑफिसर्स एंड दीमांड ओफ कोशन पेपर बाइट 31 में 2021 यानि इसका मतलब है कि आपसे विंती की जाती है आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि इस मैसेज को फॉर्वर्ड करिए ताकि जो ऑफिसर्स जो ऑफिसर्स थें डा रिख पर बरे हैं वह बच्वात पॉस्ट प्रेश उन्हों ने जो यह फॉर्म भरे हैं वह जान पाएं वह जान पाएं कि यह फॉर्म जो है कब पॉस्ट पॉइंड लुआ है अगे बढ़ते हैं डीमांड ओफ कोशन पेपर बाई 31 में 2021 यानि कोशन करना है एक्जाम डेट तो यह जरूर देखिए आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है आप इसी के लिए पुरी वीडियो को वाच कर रहे हैं तो चलो यहां देखते हैं एंट्रेंस एक्जाम विच इस ओरीजनली सेड्यूल ऑन जून फाइव यानि इसका मतलब है कि है और बढोगे हैं फ्रेष देंटनी में अ लाइड़ यानिकी अभी तक आई नहीं है दिए रिकिस्ता और सब्सक्राइब कर लेया प्र kisses य नहीं गया है वह लोगाइव शन्यक्राइब कर लेता कि और बवी अबडेट्स आपको मिल जाए और आप जरूर देख पाएं तो guys, आपको वीडियो कैसे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना और जो REMC के लिए हैं वो चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कूल भी ना बुनना तो guys मुझे कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं in the next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई